हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12 Physics Ncert में Chapter-3 चल रहा बच्चों, विद्युत धारा। और इसके पहले हमने जो भी वीडियोस प्रोवाइड किया है आपको Playlist में क्रम से मिल जाएगा। आज हमारा टॉपिक है बच्चों प्रतिरोध, लेकिन प्रतिरोध नाम के लिए प्रतिरोध बोल रहा हूं, ये एक थोड़ा सा लंबा टॉपिक है। क्यों? क्योंकि प्रतिरोध के साथ साथ इसका मात्रक, इसका विमेय सूत्र, प्रतिरोध की निर्भरता, सब कुछ कंप्लीट करेंगे। जैसा कि बच्चों आप लोगों को पढ़ाया था मैंने ओम का नियम, आप लोगों ने देखा होगा। फिर ओम का नियम जो 3 नंबर में पूछा जाता है, ओम का नियम और उसकी शर्तें, कि ओम के नियम की आपके 2 शर्तें होती हैं कि चालक का ताप नियत हो और चालक में विकृति ना हो। विकृति मतलब आकार, आयतन या लंबाई में परिवर्तन ना हो। तो ये ओम के नियम की शर्तें थी। इसके बाद ओम के नियम का गणितीय व्याख्या सिद्ध किया था हमने कि V समानुपाती I, जो चालक में प्रवाहित धारा है लगाए गए विभवांतर के समानुपाती होता है, उसे भी आप लोगों ने देखा होगा। और वहीं से एक आर का मान निकल कर आता है। उस आर का मान होता है बच्चों, यहां पर मैं बता देता हूं, किसी बुक में आपको जब प्रूव करोगे तो M L upon N E square A tau, एक ये फार्मूला, या तो बच्चों कभी-कभी हम जैसे निकलवाए थे वो टू एम एल था, क्योंकि जब हम अनुगमन वेग निकालते हैं तो औसत वेग में आपने प्रारंभिक और अंतिम वेग बटा 2 करते हैं, इसलिए 2 आ गया था, तो N E square A tau. इसी से बच्चों हम निर्भरता भी निकालते हैं कि प्रतिरोध किन किन कारकों पर निर्भर करता है। फिलहाल अभी तो आज प्रतिरोध ही समझना है तो टाइम तो लगेगा। चलिए शुरू करते हैं, resistance के बारे में बात करते हैं। जैसे बच्चों आप सबको पता है कि चालक में धारा कब बहती है बच्चों, मतलब धारा कब बहती है चालक में, जब आवेश बहता है, क्योंकि आवेश प्रवाह की दर को धारा कहते हैं। आप लोगों ने पढ़ा है कि जो आई का मान है वो समय के साथ कितना आवेश बह रहा होता है उस पर डिपेंड करता है। लेकिन ये आवेश कब बहता है, जैसे हमारे पास एक चालक है बच्चों, ठीक है, थोड़ा समझिएगा, समय लगेगा लेकिन चीजें क्लियर हो पाएगी। ये चालक है और चालक के सिरों के बीच विभवांतर लगाया, एक प्रकार से मैं कह दूं तो बल लगाया, प्लस और माइनस, ये बैटरी है, कुंजी लगा दिया और ये लो भाई ये कंप्लीट हो गया। अब इसमें होता क्या है कि जैसे ही हम विभवांतर लगाते हैं चालक के सिरों के बीच तो इलेक्ट्रॉन बहना शुरू हो जाता है, और इलेक्ट्रॉन बह रहा है इसका मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश आपको पता होगा, तो यदि इलेक्ट्रॉन बह रहा तो आवेश प्रवाह होगा, धारा बहने लग जाती है। लेकिन होता क्या है बच्चों कि जब धारा बहती है इस चालक पर, तो जब इलेक्ट्रॉन मान लीजिए मुक्त इलेक्ट्रॉन के बहने से ही धारा प्रवाह होता है, यदि किसी चालक पर मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं है, यदि किसी चालक तार पर या चालक पर मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं है बच्चों तो धारा नहीं बहेगी। जब इलेक्ट्रॉन बहता है तो जैसे मान के चलता हूं कि यहां कोई धन आवेश चार्ज है और यहां से इलेक्ट्रॉन गया और धन से टकराया तो थोड़ा सा आकर्षण हुआ, तो उसके प्रवाह में थोड़ी सी रुकावट हो गई। जब इलेक्ट्रॉन के प्रवाह में रुकावट होगी तो कहीं ना कहीं आवेश के प्रवाह में रुकावट होगा, और जब कहीं चीजें रुकावट आ जाती है तो जब इलेक्ट्रॉन ही बहने में थोड़ा सा दिक्कत आ रही है तो धारा के मान में क्या होगी, कमी आ जाएगी। तो कोई ना कोई चालक पे ऐसी रुकावट है जो कि धारा के सुगमता पूर्वक प्रवाह का क्या करता है, विरोध करता है। अर्थात किसी चालक पर धारा प्रवाह में जो रुकावट डालता है, भाई चालक ही विद्युत धारा के मार्ग में रुकावट डालता है, जरूरी नहीं रहता कि अलग से कोई भी हो सकता है। चालक के अंदर ही मुक्त इलेक्ट्रॉन है, मुक्त इलेक्ट्रॉन जैसे गति करना शुरू किया, जैसे यहां पर हमने कहा कि दोनों सिरों पर विभवांतर लगाया तो विद्युत क्षेत्र की दिशा इधर हो गई। अब विद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में इलेक्ट्रॉन बहना शुरू करता है। अब जैसे यहां से इलेक्ट्रॉन निकल कर चला गया तो प्लस चार्ज तो छोड़कर जाएगा, फिर यहां से एक इलेक्ट्रॉन आया तो इस प्लस चार्ज से टकराएगा, तो जब चार्ज से टकराएगा तो उसमें कहीं ना कहीं प्रवाह में कमी होती है। जैसे मान लीजिए आप गति कर रहे हो, आप दौड़ रहे हो, अचानक कहीं पे गिर गए, जब गिर जाओगे फिर उठोगे फिर चलोगे तो रुकावट तो उत्पन्न होती है कि नहीं। जंपिंग है, अचानक आप ब्रेकर में ब्रेक लगा दिए तो आप साइकिल से भी जा रहे हो तो थोड़ा सा धीरे हो गए, आप फुल स्पीड से टू व्हीलर से जा रहे हो, ब्रेकर आ गया तो आपने ब्रेक लगा दिया। ऐसे ही जैसे मान लीजिए इधर से माइनस वाला आ रहा था, प्लस वाला दिख गया तो थोड़ा सा अट्रैक्शन हो गया कि चलो भैया थोड़ा सा मुस्कुरा लेते हैं, तो ये क्या हो गया धारा प्रवाह में भाई इलेक्ट्रॉन जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है वो उतनी सुगमता पूर्वक नहीं बह रहे जितना बहना चाहिए, तो कहीं ना कहीं धारा के मार्ग में भी वो अवरोध है। क्यों? क्योंकि मुक्त इलेक्ट्रॉन के प्रवाह से, मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण ही धारा बहता है बच्चों। लेकिन यहां पे जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है वो कहीं ना धन से टकरा गए, कहीं उसकी है ना गति में कमी आ गई, तो चालक के द्वारा ही, भाई चालक में ही मुक्त इलेक्ट्रॉन है ना, चालक के द्वारा ही धारा में क्या डाला जाता है, एक अवरोध डाला जाता है। और अवरोध डाला जाता है बच्चों तो कहीं ना कहीं क्या हो जाता है, एक रुकावट के कारण प्रतिरोध उत्पन्न हो जाता है, या उसे ही हम प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, resistance जिसे बोला जाता है बच्चों। ठीक, और जिस चालक के द्वारा यदि प्रतिरोध डाला जाए, जैसे मान लीजिए किसी में ज्यादा मात्रा में धारा बह रही तो प्रतिरोध जोड़ देते हैं कि चलो कुछ धारा ये खत्म करेगा, मतलब इलेक्ट्रॉन प्रवाह को कम कर देगा, सिंपल है। प्रतिरोध जोड़ देने से, किसी चालक तार पर प्रतिरोध जोड़ देने से केवल यही काम करता है कि उसमें जितना पर्याप्त इलेक्ट्रॉन बहना चाहिए उतना नहीं बह पाता, उसको रोक लेता, भैया तू रुक जा थोड़ा सा, तो वो ज्यादा प्रतिरोध हो जाता है तो धारा कम बहती है। जैसे मान लीजिए चालक तार एक छोटा सा आपका बैटरी है, एक छोटा सा बैटरी है, तो चालक तार आप लंबा खींचकर दूर उसका बल्ब जला दो, तो जितना लंबा चालक तार होगा ना वो उतना ही जल्दी खत्म होगा, क्योंकि ज्यादा प्रतिरोध उत्पन्न होगा, और ज्यादा प्रतिरोध होगा तो जल्दी वो बल्ब बुझ जाए, खत्म करने उतना काम नहीं करेगा। मान लीजिए एक घंटे जलता है तो पचपन मिनट ही जल पाएगा, ये चीज होता है, क्योंकि चालक तार की लंबाई बढ़ा दी जाए तो प्रतिरोध ऑलरेडी बढ़ जाता है, प्रतिरोध बढ़ जाएगा, धारा का मान कम हो जाएगा। ये आपका परफेक्ट है। ठीक है बच्चों, चीजें क्लियर, यहां तक आपका कंप्लीट है। तो प्रतिरोध की परिभाषा, कोई चालक विद्युत धारा के मार्ग में जो रुकावट डालता है उसे उसका प्रतिरोध कहते हैं, और ऐसे चालक को प्रतिरोधक कहा जाता है। प्रतिरोधक जिसके कारण अवरोध उत्पन्न होता है। तो ये कंसेप्ट समझाना जरूरी है ना। वैसे तो परिभाषा एक लाइन बोली, हाँ हाँ जो धारा के मार्ग में अवरोध होता है वही आपका प्रतिरोध है। अरे क्यों प्रतिरोध हो रहा है? तो मुक्त इलेक्ट्रॉन बह रहे हैं, वो मुक्त इलेक्ट्रॉन धन से टकरा गए, कहीं ना कहीं उनकी जो चाल में या वेग में कमी आ गई, तो यदि इलेक्ट्रॉन बहना थोड़ा जो मंद गति से शुरू कर दिया तो धारा के मान में कमी आ जाएगी। सिंपल है, ये फैक्ट आपको याद हो गया होगा। अच्छा, ओम ने भी बताया था भाई, ओम ने क्या बताया था कि V समानुपाती होता है I के, समानुपाती हटाते हैं तो R एक नियतांक लग जाता है। यहां से हम R का फार्मूला निकाल सकते हैं, V और I मतलब चालक के सिरों के बीच लगाए गए विभवांतर और उसमें बहने वाली धारा का अनुपात भी प्रतिरोध कहलाता है। देखो परिभाषा यूं आसानी से निकल जाता है। V अपान आई, V मतलब विभवांतर, I मतलब क्या हो गया धारा, यानी किसी चालक के सिरों के बीच जो विभवांतर V है, है ना, लगाया गया विभवांतर V और उसमें बहने वाली धारा का जो अनुपात है वो प्रतिरोध कहला जाता है। इसका एक फार्मूला भी जनरेट हो गया कि V का प्रतिरोध का जो आपका यहाँ पे विभवांतर, सॉरी सॉरी विभवांतर कह सकते हैं ना, विभवांतर बटा धारा, ये हो गया एक फार्मूला, ठीक। ये चीज प्रतिरोध यदि विभवांतर बटा विद्युत धारा, तो यहां से आपका क्लियर हुआ कि यदि किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर लगाते हैं तो उसमें बहने वाली धारा जो आई है, इन दोनों का जो अनुपात है बच्चों प्रतिरोध कहलाता है। अब यहां तक प्रतिरोध का क्लियर हो गया बच्चों। अब थोड़ा सा मात्रक आप लोग यहाँ पे मात्रक देख लो। मात्रक होता है बच्चों आपका ओम, ठीक है, प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम, इसको ऐसे दर्शाया जाता है, ये प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम। चीजें क्लियर है? फैक्ट वाली चीजें मैं बात कर रहा हूं बच्चों जो काफी इंपॉर्टेंट है, उसे आप लोग तैयार करेंगे। और यदि मान लीजिए थोड़ा बहुत दिक्कत है तो फिर बताइएगा आप लोग, क्योंकि एक एक चीज यहां पर आपका क्लियर किया जाता है। अब यहां से मैं यदि कह दूं कि एक ओम की परिभाषा दे दो, देखो भाई थोड़ा समझिएगा, चूंकि R बराबर मैंने कहा V बटा I है, यदि विभवांतर आपका एक वोल्ट हो, ठीक है, यानी चालक के सिरों के बीच विभवांतर हमने एक वोल्ट लगाया और उसमें बहने वाली धारा एक एम्पियर हो, तब जो प्रतिरोध होता है एक ओम होता है। क्या होता है बच्चों? एक ओम। थोड़ा सा समय लगेगा इसलिए आप लोग थोड़ा सा यहाँ पे समय देंगे तभी क्लियर हो पाएगा, क्योंकि भाई साहब अभी बहुत लंबा चीजें चल रही है आज, है ना। तो यदि किसी चालक के सिरों के बीच एक वोल्ट का विभवांतर लगाया जाए, ये आपका चालक है, ये चालक है बच्चों, ये चालक है, ए बी आपका एक चालक है, इस चीज की लंबाई स्मॉल एल है। यदि चालक के सिरों के बीच एक वोल्ट का विभवांतर लगाया जाए तब उसमें यदि बहने वाली धारा आई है वो एक एम्पियर हो जाए, तब बच्चों उसका जो प्रतिरोध है वो एक ओम के बराबर होता है। यहां तक स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे आप लोग। स्क्रीनशॉट यदि ना ले पाते हो, यदि नोट्स लेना है बच्चों तो नोट्स ले लें, क्योंकि मैं अपना पर्सनल नंबर देता हूं nine six eight five two nine nine one four nine, ये छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये मेरा पर्सनल नंबर है। इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, नोट्स ले सकते हैं।
ठीक है। और जिनको भी अभी नोट्स लेना है, प्रॉपर बोर्ड एग्जाम की तैयारी करनी है 2025 के लिए, उनकी मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। चलिए, तो यहां पर बच्चों यदि V का मान 1 वोल्ट हो, 1 एम्पियर धारा बह रही हो, तब वहां पर प्रतिरोध 1 ओम होता है। यदि किसी चालक के सिरों के मध्य 1 वोल्ट का विभवांतर लगाने पर उसमें बहने वाली धारा का मान 1 एम्पियर हो जाए, ठीक है बच्चों, तो उस चालक का प्रतिरोध आपका 1 ओम होता है। कितना होता है बच्चों? 1 ओम हो जाता है चालक का प्रतिरोध। तो 1 ओम की परिभाषा भी क्लियर हो गई होगी। अब हम विमीय सूत्र निकालेंगे। देखिएगा विमीय सूत्र जिस बच्चे से बन गया समझो वो एग्जाम में भी करके आएगा, और कई बार विमीय सूत्र पूछा गया है। विमीय सूत्र कैसे निकालेंगे बच्चों, यहां पर समझिएगा। देखो भाई, यदि आपने, अ, फार्मूला पढ़ा आर बराबर तो V बटा आई होता है, ठीक है, ये चीज क्लियर हो गया। अब यदि मैं V बराबर कहूं तो आवेश को ले जाने में किया गया कार्य W अपान क्यू होता है और आई हो गया, ठीक है, चीजें क्लियर। W क्या है बच्चों? कार्य है। W क्या है? कार्य है। तो यहां पर आप कार्य लिख सकते हो, कार्य लिख सकते हो, और ये आपका आवेश है, ठीक है, क्या है? आवेश, ठीक है, और आवेश गुणा आई, आई मतलब होगा धारा। अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ, देखिएगा। कार्य बराबर क्या होता है? कार्य का विमीय सूत्र यदि आपसे बन रहा है तो बहुत अच्छी बात है, कार्य का विमीय सूत्र यदि आपसे बन रहा है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं बन रहा है तो फिर कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन, कार्य बल बराबर होता है बल गुणे विस्थापन। देखो ऐसे में थोड़ा सा आपको आसान हो जाएगा। और ये आवेश है, आवेश का होता है धारा गुणे समय, धारा गुणे समय, ठीक है, और एक धारा ऑलरेडी है बच्चों, ठीक, यहां तक क्लियर है। बल बराबर क्या होता है? द्रव्यमान गुणे त्वरण। क्या होता है बच्चों? द्रव्यमान गुणे त्वरण। और विस्थापन को हम दूरी कह सकते हैं। और नीचे बच्चों एक समय है और दो धारा है, तो एक समय है और धारा का स्क्वायर है, ठीक, यहां तक क्लियर। द्रव्यमान को द्रव्यमान रहने दीजिए क्योंकि ये आपका मूल राशि हो गया। त्वरण का होता है वेग बटा समय, वेग बटा समय, देखिएगा ना एक समय आ रहा है, वेग बटा समय, तो एक समय पहले से है, एक समय वेग बटा समय का आ गया, और धारा का स्क्वायर है। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है। इसके बाद बच्चों द्रव्यमान आपका मूल राशि है, हम इसको जैसे ये आपका मूल राशि नहीं है, वेग भी उत्पन्न राशि है, वेग का होता है दूरी बटे समय, एक दूरी है, एक दूरी यहां से आ गया तो दूरी का स्क्वायर, समय का स्क्वायर पहले से है और एक समय कहां से आया? वेग से, तो समय क्यूब हो गया और धारा का स्क्वायर है। बताओ किसी से विमीय सूत्र बनेगा? द्रव्यमान का होता है m, दूरी का होता है L और समय का होता है T, ऊपर जाएगा माइनस, और एम्पियर का होता है A। ये आपका विमीय सूत्र है। बताओ किस बच्चे से नहीं बनेगा यार, थोड़ा सा भी आप समय लगा लेंगे तो आसानी से बन जाएगा।
ठीक है, मर्जी आपकी, आप सीखना चाहते हो कि नहीं, कितना मेहनत करना चाहते हो। तो प्रतिरोध का विमीय सूत्र निकल कर आ गया, M L square T power minus three एक पावर, एक पावर माइनस वन। यदि आपसे प्रतिरोध बन जाएगा तो फिर चालकत्व भी बन जाएगा, है ना, विशिष्ट चालकत्व भी बनेगा, क्योंकि इन्हीं से सब हम निकालेंगे, फिर वहां पे दिक्कत नहीं होगी। अब हम मुख्य रूप से बात करेंगे प्रतिरोध की निर्भरता। यहां पे जो फार्मूला है बच्चों, आप लोगों को मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया, M L upon N E square A और ये टाउ हो गया। पहले नंबर की बात करें तो ये सीधा सीधा है बच्चों, आर समानुपाती एल, यानी चालक तार की यदि लंबाई बढ़ा दें तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा, सिंपल है इस सूत्र से। दूसरा नंबर आप देखना, क्षेत्रफल व्युत्क्रमानुपाती है। देखो जरा, यदि क्षेत्रफल बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध कम हो जाएगा, क्षेत्रफल बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध कम हो जाएगा, ठीक है, क्षेत्रफल बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध कम हो जाएगा। और इसके बाद ये एन, तीसरा नंबर मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या, यदि मुक्त इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो प्रतिरोध कम हो जाएगा, यानी चालक की प्रकृति पर निर्भर करता है, चालक की प्रकृति कैसी है, एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉन कितना है, यदि इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो प्रतिरोध कम हो जाएगा। देखो आर समानुपाती एल, इस फार्मूले से देखो ना, यहां टू का भी मल्टीप्लाई होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर हम निर्भरता देख रहे हैं कि आर समानुपाती एल है। यदि चालक तार की लंबाई बढ़ा दो बच्चों, जितना ज्यादा लंबा चालक तार होगा, जितना ज्यादा लंबा चालक तार होगा प्रतिरोध उतना ही अधिक होगा। यदि मोटा चालक तार है तो प्रतिरोध कम होगा। आर समानुपाती एक बटा ई, इस फार्मूले से देखो क्षेत्रफल के व्युत्क्रम है, यानी कोई चालक तार यदि मोटा है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल यदि बढ़ा दिया जाए, यदि अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ज्यादा है, मोटे तार का प्रतिरोध कम हो जाएगा, और पतला तार है तो प्रतिरोध अधिक होगा, याद रखना। चालक तार की लंबाई बढ़ा दें, हमने बताया ना कि एक आपके पास बैटरी है, बल्ब जलाना चाहते हो तो यदि पास में जला रहे हो थोड़ी देर तक जलेगा क्योंकि प्रतिरोध वहां पे कम है, और ज्यादा लंबी दूरी आप रस्सी खींच दिए चालक तार की लंबी दूरी तक जला रहे हैं तो फिर वो प्रतिरोध ज्यादा होने के कारण जल्दी से बुझ जाएगा। मोटा चालक तार यदि मोटा है तो उसका प्रतिरोध कहीं ना कहीं कम होगा। व्युत्क्रमानुपाती है, क्षेत्रफल ज्यादा है ना, मोटाई में क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ये होता है बच्चों, जैसे ये आपका ये पेन है ना, ये अनुप्रस्थ काट, ये कितना मोटा है, ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कहला जाता है। जैसे इसकी मोटाई यहाँ पे, तो ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल होता है। अब प्रकृति पर बात करेंगे तो एन पर डिपेंड करता है कि भाई चालक पदार्थ की प्रकृति कैसी है। यदि मुक्त होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक है तो फिर आपका प्रतिरोध कम हो जाता है। और जो चौथा नंबर होता है बच्चों, ताप, चौथा होता है जो ताप, यदि ताप बढ़ा दें, किसी चालक तार का प्रतिरोध विश्रांति काल पर निर्भर करता है, दो क्रमागत टक्करों पर निर्भर करता है। तापमान का यदि आप लोग संबंध देखना चाहते हो तो थोड़ा सा अलग से समझिएगा। जैसे मैं कह रहा हूं कि जो आर है वो समानुपाती होता है एक बटे टाउ के। टाउ का मतलब होता है विश्रांति काल। विश्रांति काल मतलब जैसे इलेक्ट्रॉन लगातार टक्कर कर रहे हैं तो उनके बीच का समय अंतराल। अब जैसे तापमान बढ़ाते हैं बच्चों, तापमान बढ़ाते हैं तो टक्करों के बीच का जो समय है वो कम हो जाएगा, होगा कि नहीं? जल्दी जल्दी टक्कर करेंगे। किसी वस्तु का ताप बढ़ाओगे तो इलेक्ट्रॉन गति करना शुरू करेगा, तो जब टक्करों के बीच समय कम हो जाएगा, टक्करों का संख्या समय कम हो जाएगा, यानी बीच का जो अंतराल है वो कम होगा, तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा। यानी ताप बढ़ाते हैं तो प्रतिरोध का मान बढ़ जाता है, ताप बढ़ाते हैं तो प्रतिरोध का मान बढ़ जाता है। फिर से समझना, चिंता ना करें, पूरा सिस्टमेटिक आपको समझाऊंगा भाई। ये निर्भरता की विमी सूत्र तो निकालना सिखा दिया, विमी सूत्र आपसे बन जाएगा, आर बराबर वोल्ट बटा एम्पियर, वही चीज है, पूरा का पूरा वही है भाई साहब, लास्ट में वही निकल कर आ जाएगा। ये निर्भरता के लिए हम चालक तार की लंबाई है, लंबाई के समानुपाती होता है, लंबाई बढ़ाएंगे चालक तार का प्रतिरोध बढ़ जाएगा। क्षेत्रफल क्या होगा, चालक तार के क्षेत्रफल पर क्या हो, क्षेत्रफल बढ़ाएंगे, व्युत्क्रमानुपाती होता है, क्षेत्रफल बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। सिंपल है, क्षेत्रफल अधिक होगा तो मोटे तार का प्रतिरोध कम होता है और पतले तार का प्रतिरोध ज्यादा होता है। पदार्थ की प्रकृति पर भी हमने कहा कि यदि एकांक आयतन पर इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा है, मुक्त होने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा है, तो बच्चों कहीं ना कहीं प्रतिरोध क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये ताप पर हमने बताया कि किसी चालक का प्रतिरोध जो है श्रांतिकाल टाउ के अनुक्रमानुपाती होता है, यानी टाउ का मान यदि बढ़ गया तो प्रतिरोध कम होगा और टाउ का मान यदि कम हो गया तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा। अब इसमें ये मैंने समझाया कि तापमान यदि बढ़ाते हैं बच्चों, तापमान बढ़ाते हैं, जैसे ताप बढ़ाए तो दो टक्करों के बीच का समय कम हुआ और यही टक्कर के बीच का समय श्रांतिकाल, विश्रांतिकाल का मतलब है बीच में जो रेस्ट लिया, जो समय लिया, दो टक्करों के बीच जो समय लगा, है ना, समझ रहे हैं ना कि भाई साहब दो टक्कर हुआ, टक्करों के बीच का समय लगा, वो आपका श्रांतिकाल है। श्रांतिकाल कम हुआ तो प्रतिरोध बढ़ गया, यही चीज है, सिंपल है, बहुत सिंपल है। फिर समझना, मैं ये कह रहा हूं कि ये टाउ है वो आर की व्युत्क्रम है, ये देखो ना जरा, टाउ का मान कम हुआ आर बढ़ेगा। अब होता क्या है बच्चों कि जैसे ही अपन क्या करते हैं कि तापमान बढ़ाते हैं तो विश्रांति काल का मान कम होता है, टक्करों के बीच जो समय है वो कम हो जाता है, जल्दी जल्दी टक्कर करते हैं इलेक्ट्रॉन, ज्यादा टकराते हैं और ज्यादा टकराते हैं तो प्रतिरोध बढ़ता है। भाई ऋण जो है धन से टकराएगा तो जब अच्छा आदमी दिखेगा तो जाकर के उससे टाइम पास करेगा कि नहीं, प्लस माइनस पर आकर्षित हो जाता है, तो इलेक्ट्रॉन जाकर धन से ज्यादा टकरा रहा है तो वहां पे बीच में श्रांति काल जो है, विश्रांति काल कम होगी और विश्रांति काल कम होगी भी तो आर का मान बढ़ जाएगा, सिंपल है। तो ये सारा चीज हो गया वैद्युत चालकत्व, तो अगले लेक्चर में हम बात करेंगे। फिलहाल प्रतिरोध ही इतना लंबा चौड़ा हो गया यार, को करें क्या अपन, है ना। लेकिन आप लोगों को यही रहता होगा कि सर इतना लंबा चौड़ा वीडियो क्यों बनाते हैं। कोशिश यही करता हूं भाई कम समय में आपको समझा सकूं। बाकी यदि आप चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसी वीडियो पाने के लिए बच्चों निरंतर हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। हम कोशिश यही करेंगे कि आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करें। नोट्स लेना है तो मैं अपने पर्सनल नंबर आपको दे ही दिया हूँ, nine six eight five two nine nine one four nine. जिसको नहीं पता तो फिर से लिख लो, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करें। कई लोग फर्जी लोग क्या होते हैं, बोलते हैं मैं shivsir हूँ, और कई लोग हमारे नोट्स का दुरुपयोग भी करते हैं, फर्जी चीज़ें भी दे देते हैं, लेकिन उनसे आप बचें। जिनको भी जुड़ना है मेरे से डायरेक्ट आप जुड़ सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।